नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Deep Knowledge में। आज का वीडियो है चिंता के बारे में। अगर आपको बहुत ज़्यादा चिंता होती है तो आप कैसे उससे बच सकते हैं। इसके ऊपर एक बहुत फेमस बुद्धिस्ट स्टोरी है जेन मॉन्क की, वो मैं शेयर करना चाहता हूँ। फिर उसके बाद मैं इसकी गहराई में जाना चाहता हूँ। मैं आज बात करना चाहता हूँ कुछ ऐसे Misconceptions के बारे में जो meditation से रिलेटेड हैं। अगर आप स्पिरिचुअल पथ पे हैं और आप चाहते हैं कि आप बहुत गहरे ध्यान में जा पाएँ, तो कुछ ऐसी बातें हैं जो कॉमनली बिलीव्ड हैं और हमारा दिमाग उनको बस ऐसे ही मान लेता है, उस पर कभी कोई सवाल नहीं उठाता और वो गलत हैं। तो मैं आज के वीडियो में इन्हीं common misconceptions of meditation and approach to worry, चिंता के प्रति हमारा कैसा अप्रोच होना चाहिए, उसके बारे में बात करना चाहता हूँ। तो बात की शुरुआत करते हैं कहानी से। ये बहुत ही फेमस कहानी है। एक गांव में एक यंग लड़का रहता था, यही कोई पंद्रह बीस साल का बच्चा। एक्सपीरियंस कम था, कोई सत्संग नहीं था, तो अगर किसी के साथ उसकी बहस हो जाती, लड़ाई हो जाती, तो बस दिन भर उसी के बारे में सोचता रहता था। कोई भी ऐसी घटना हो जाए जो उसको पसंद नहीं आती थी तो उसी के बारे में दिन भर विचार करता रहता था। तो ऑब्वियसली एक परेशान और दुखी आदमी का कोई दोस्त नहीं होता था और वो सोचता रहता था कैसे मैं लोगों से बदला लूँ। उसके ना किसी के साथ अच्छे रिलेशनशिप बनते थे, ना ही तो अपनी लाइफ में आगे बढ़ पा रहा था। उसका एक दोस्त था, एक भी अच्छा फ्रेंड हो तो आपके लिए बहुत बड़ा बून हो सकता है, आशीर्वाद हो सकता है। उसने कहा बगल के गांव में एक बुद्धिस्ट मॉन्क है, एक जेन मॉन्क है, उनके पास जाके मिलो, तुम्हारी हेल्प करेंगे। ये कहानी मैंने अपने बेटे को सुनाई थी, उसको बहुत अच्छी लगी। वो भी एक दिन बहुत परेशान था, उसकी मम्मी ने उसको पढ़ने के लिए कह दिया था और वो दिन भर उसी बात के बारे में सोच रहा था। तो कहानी ये कहती है कि वो बच्चा उस मॉन्क के पास गया, साधु के पास गया और उसने बताया कि ऐसी ऐसी मेरी परेशानी है, मैं एक ही बात को दिन भर सोचता रहता हूँ। इसको सुनकर वो साधु अपने हट में चले गए और वहाँ से एक गिलास पानी लेकर आए। लड़के को लगा उसके लिए पानी लाए, उन्होंने कहा नहीं ये पानी मेरे लिए है। तो उसने सोचा ठीक है, पानी पीना चाहते होंगे, लेकिन वो पी नहीं रहे थे, बस लेकर खड़े हैं। तो एक दो मिनट के लिए तो लड़का चुप रहा, फिर बोलता है ये आप क्या कर रहे हैं, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, आप क्या दिखाना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं। तो मॉन्क ने कहा मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ, ये बताओ, मान लो इस ग्लास को मैंने एक मिनट से पकड़ा है तो इससे क्या होगा? उसने कहा कुछ नहीं, आपको प्यास लगेगी तो पानी पी लेंगे। तो मॉन्क ने कहा ठीक है, सही बात है तुम्हारी। अभी बताओ, मान लो इस ग्लास को मैंने एक घंटे तक ऐसे ही पकड़ के रखा तो क्या होगा? तब वो लड़का थोड़ा सा सोचा, ये मुझे कुछ दिखाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं। तो इस एक्सरसाइज में वो मॉन्क के साथ हो गया। उसने कहा एक घंटे तक अगर आप पकड़ेंगे तो आपके हाथों में बहुत दर्द होगा, थक जाएगा आपका हाथ, बीच बीच में आपको एक हाथ से दूसरे हाथ पे ले जाना पड़ेगा अगर आपके पास प्रैक्टिस नहीं है तो।
मॉन्क ने कहा, एकदम सही। और मान लो इस पानी को मैं दिन भर अपने हाथ में लेकर ऐसे ही पकड़ के रखूँ तो क्या होगा? लड़के ने कहा, ये तो इम्पॉसिबल है, कोई भी आदमी एक गिलास पानी को दिन भर अपने हाथ में नहीं ले सकता। तो उसने कहा, नहीं, मान लो मान लो मैं इसको लेकर ऐसे ही खड़ा रहूँ तो क्या होगा? उसने कहा, आपके मसल्स में क्रैम्प आ जाएंगे और अगर आप और फोर्स करते हैं तो हो सकता है आपके हाथ को लकवा मार जाए, आपका एक हाथ ही कमज़ोर हो जाए, काम ही ना करे। मॉन्क ने कहा, आप बहुत अच्छे, तो बहुत समझदार हो। तो लड़के ने कहा, लेकिन मैं समझ में नहीं आया, आप बताना क्या चाहते हैं? मॉन्क बहुत बहुत समझदार था, एनलाइटेंड था। उसने कहा, जब भी हम किसी विचार को अपने मन में रखते हैं तो ठीक ऐसे ही है जैसे कि आप एक ग्लास को अपने हाथ में रखते हो। ये तो फिर भी एक ग्लास है। मान लो तुम एक छोटा सा पत्थर अपने हाथ में रख लो और पकड़ो भी मत, तुम उसको बस रस्सी से बांध दो और तुम्हारे हाथ में रहे, तो तुम्हारा हाथ इतना सेंसिटिव है कि कुछ टाइम के बाद तुम्हारे हाथों में घाव पड़ जाएगा और हो सकता है कि वो स्किन छिल जाए और खून भी निकलने लगे। ठीक ऐसे ही हमारा मन है, जिसमें अगर कोई विचार डालते हैं हम, किसी भी टाइप का विचार, तो आसपास की चेतना को घर्षण करता है, उसके साथ फ्रिक्शन करता है। और विचार तो एक स्टोन की तरह होता है, एक चीज़ होती है। अगर एक ही विचार बार बार चल रहा है तो, और किसी भी टाइप का विचार हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो अच्छा विचार है कि ख़राब विचार है। और धीमे धीमे तुम्हारी ज़िंदगी को वो मिजरेबल बना देता है। जैसे एक छोटा सा ग्लास का पीस या एक पत्थर तुम्हारे हाथ को घाव कर देता है। लड़का बात समझ गया, फिर बोलता है, अच्छा मुझे बताइए, मुझे करना क्या चाहिए, कैसे मैं इन विचारों से मुक्त हो जाऊं? जेन मॉन्क के पास बस एक ही सोल्यूशन था, और वही सोल्यूशन हम सबके पास भी है, ध्यान, meditation. तो उस लड़के ने पूछा, ठीक है मैं करके आता हूँ। वो चला गया गांव में। कई दिनों तक उसने meditation करने की कोशिश की, और एक बार आप ध्यान करने की शुरुआत कर देते हैं, स्पिरिचुअल लाइफ पे चलना शुरू कर देते हैं, तब आप आसपास के लोगों से पूछते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि क्या होता है, कब रिजल्ट आता है। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ आपसे कि सबसे पहला Misconceptions है meditation के बारे में या स्पिरिचुअल लाइफ के बारे में, इंस्टेंट रिजल्ट्स। देखिए, प्यास लगती है तो पानी पीजिए, प्यास बुझ जाएगी। आपको बहुत ज़ोर से पेट में दर्द हो रहा है तो अपनी बॉडी का पोजीशन चेंज कर दीजिए या फ्रेश होके आ जाइए तो पेट का दर्द ख़त्म हो जाएगा। इन चीज़ों में तो इंस्टेंट रिजल्ट मिल सकता है, लेकिन meditation में नहीं। अगर आपके मन में कोई चिंता चल रही है किसी काम को लेकर के या किसी भी बात को लेकर के, तो आप meditation करके तुरंत उसको ख़त्म नहीं कर सकते। Meditation एक लॉन्ग टर्म गेम है, इसका रिजल्ट बहुत धीरे धीरे आता है।
इसलिए तो कृष्ण कहते हैं कि तुम्हारा हक केवल कर्म पर है, उसके फल पे नहीं है। meditation करिए एक एक्टिविटी की तरह, लेकिन उससे भी पहले सीखिए, समझिए क्या है ये, एक पूरा विज्ञान है। इसलिए मैं आपको ज़ेनोगा बेसिक एडवांस कोर्स में इनवाइट करता हूँ। दूसरा बेचारे का मिसकंसेप्शन था नो थॉट स्टेट। उसने बहुत जगहों पर बहुत लोगों से सुन रखा था, जब तुम गहरे ध्यान में जाओगे तो तुम्हारे मन में विचार नहीं होंगे, तुम विचार शून्य हो जाओगे। ऐसा अक्सर इसलिए होता है जब हम किसी थोड़े पुराने मेडिटेटर के पास जाते हैं जिसके पास थोड़ा एक्सपीरियंस आ गया है और वो कभी-कभी बड़ा शांत हो जाता है, तो वो बड़ा खुश हो जाता है, क्योंकि ये विचार शून्य स्टेट बहुत सी किताबों में लिखा गया है, बहुत से गुरुओं ने इसके बारे में बड़ी प्रशंसा की है। तो उस बच्चे को भी लगता था कि मैं जल्दी से जल्दी विचार शून्य स्टेट में चला जाऊँ। आपका क्या ख्याल है दोस्तों? जब आप ध्यान करते हैं तो आप विचार शून्य स्टेट में जा पाते हैं, और अगर जा पाते हैं तो कितना टाइम तक रह पाते हैं, और उसका क्या रिजल्ट होता है, उसकी वजह से आपको कैसा फील होता है? मेरा एक्सपीरियंस ये है कि जब आप ध्यान में जाते हैं तो सबसे पहले आपके विचार शून्य नहीं होते। इनफैक्ट विचार शून्य कभी नहीं होते। विचारों का होना या नहीं होना, उससे आप बहुत दूर हो जाते हैं। ऐसा भी हो सकता है, इनफैक्ट ऐसा ही होता है कि विचार बहुत दूर हो जाते हैं। आप उनको केवल विटनेस करते हैं और फिर धीमे धीमे वो ऐसे गायब हो जाते हैं जैसे एक स्पेस में धुआं। धुआं ख़त्म नहीं हो जाता, शून्य नहीं हो जाता, वो हमको परसीव नहीं होता है। और जब कोई चीज़ परसीव नहीं होती तो हम बोलते हैं वो है ही नहीं। लेकिन उससे बहुत पहले जब आपको आपके विचार दिखते नहीं हैं, गायब से होते हैं, वो अपने आप को उसका रूप बदल लेते हैं, उससे बहुत पहले आपको राइट थिंकिंग आना शुरू हो जाती है। बिकॉज नॉर्मली हमें कोई थॉट किस रूप में परेशान करता है? जब आपका मन कहता है कि ये ऐसे होगा या ये चीज़ नहीं होगी, तो ये है थॉट। जैसे आप कोई गाना सुनते हैं या कोई आदमी आपको अपशब्द कह देता है, अब्यूज़ कर देता है या कोई धमकी दे देता है, ये विचार दिमाग में चलते रहते हैं एक रूप में। लेकिन विचार हमेशा किसी चीज़ को बताते हैं, कोई बात बताते हैं, कोई इवेंट के बारे में आपको एक आगाह करते हैं। और ये दुनिया है डायनामिक, जिंदा। जो चीज़ मैंने अभी कहा वो दो घंटे बाद बदल सकती है। अभी रिसेंटली बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई। एक लड़का वो शादी के लिए एक लड़की पसंद करने गया था। दोनों ने एक दूसरे को देखा, दोनों को बहुत अच्छा लगा, एक दूसरे का बिहेवियर बहुत अच्छा लगा, पढ़ाई लिखाई बड़ी अच्छी लगी, दोनों को एक दूसरे के परिवार बहुत पसंद आए। लेकिन उसके बाद बात आ गया विचारों का।
उस लड़के ने कहा कि मैं चाहता हूँ मेरी बीवी मेरी माँ के साथ गाँव में रहे, ये मेरा विचार है, क्योंकि मैं गाँव से हूँ तो मैं गाँव नहीं छोड़ सकता। और फिलहाल वो लड़का जॉब कर रहा है एक शहर में और वो चाहता है शादी करके उसकी वाइफ गाँव में उसकी माँ के साथ रहे। कभी-कभी वो अपने हस्बैंड के साथ रहेगी, कभी-कभी अपने माँ के साथ, मतलब अपनी सास के साथ। अब ये विचार उसके मन से निकला और उसने अपनी होने वाली वाइफ को दिया। उसकी होने वाली वाइफ ने इस विचार को अपने मन में रखा। बेचारी डर गई, परेशान हो गई। उसने कह दिया, मैं इस टाइप की लाइफ नहीं जी सकती जहाँ पर मुझे अपने पति से अलग रहना पड़े, क्योंकि शादी मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि मैं अपने पति के साथ रहूँ। अब इस बात से उसका पति परेशान हो गया, मतलब होने वाला पति परेशान हो गया और उसने मना कर दिया कि मैं आपसे शादी नहीं कर सकता। अब देखिए, एक ऐसा इवेंट जो आज के एक महीने, दो महीने, चार महीने, छः महीने बाद होगा, और जब दो लोग एक दूसरे के साथ शादी करेंगे और टाइम स्पेंड करेंगे तो उनकी लाइफ कहाँ और कैसे जाएगी कोई नहीं जानता। वो खुद नहीं जानते। मैं खुद नहीं जानता था कि मैं लखीमपुर में रहूँगा। मेरे पेरेंट्स इलाहाबाद में रहते हैं। मेरे पेरेंट्स को खुद नहीं पता था कि मेरे पिताजी बम्बई जाएंगे या अबू धाबी जाएंगे या फूलपुर में रहेंगे। ये सब कुछ बहुत डायनामिक है। किसी भी एक चीज़ को होने के लिए मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं और ये हमारा विचार नहीं देख पाता है। इसलिए ये ध्यान रखिएगा, जब भी आप स्पिरिचुअल लाइफ में घुस रहे हैं तो आपको विचार नहीं मिलेंगे, आपको राइट थिंकिंग मिलेगी। मतलब आप दुनिया को और गहरे से परसीव कर पाओगे। आप खाली पेड़ को नहीं देखोगे, आप पूरे जंगल को देख पाओगे, एक ब्रॉडर पिक्चर समझ पाओगे। ये रिजल्ट है जब आप ध्यान की गहराइयों में जाओगे तो। उसके बाद वो बच्चा बोलता है अपने ज़ेन मॉन्क से कि क्या मुझे आपकी तरह साधु बनना पड़ेगा? क्या मुझे भी कोई स्पेशल रिलीजन या कोई स्पेशल स्पिरिचुअल ग्रुप को ज्वाइन करना पड़ेगा? वो मॉन्क मुस्कुराए, बोलते मैं कोई स्पेशल नहीं हूँ, मैं एक आम आदमी हूँ, स्पेशल तो तुम हो। तो उसने कहा ठीक है, मैं समझ गया, लेकिन क्या मुझे भी आपकी तरह ये कपड़े पहनने पड़ेंगे जो एक साधु के कपड़े होते हैं? वो मॉन्क मुस्कुराए, बोले नहीं, ये तो चॉइस है, मेरी चॉइस है, ये तुम्हारे ऊपर डिपेंड करेगी। फिर उन्होंने एक बहुत कमाल की बात बोली। उन्होंने कहा जो आदमी एक स्पिरिचुअल लाइफ में जाता है, ध्यान में जाता है, वो एक एम्प्टी स्पेस की तरह हो जाता है। वो कैसे कपड़े पहनता है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो चाहे एक साधु के कपड़े पहने, चाहे घर में बैठ कर के एक पैंट शर्ट में रहे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ध्यान मन के अंदर की घटना है। इसमें तुम किसी स्पेशल कैटेगरी में नहीं जाते हो। तुम जो भी स्पेशल अपने आप को महसूस कर रहे हो वो धीमे धीमे ख़त्म हो जाता है। तुम अपने आप को एक एम्प्टी स्पेस बनाते हो। इनफैक्ट दुनिया में जितना भी सिंपल से सिंपल कोई हो सकता है, उससे भी सिंपल हो जाते हो तुम जब तुम एक स्पिरिचुअल लाइफ में आगे बढ़ते हो।
उसके बाद एक सवाल पूछा उसने, मैंने सुना है स्पिरिचुअल रास्ते पे गुरु मिलते हैं और गुरु ही आपका बेड़ा पार लगाते हैं। ये सवाल उस मॉन्क से उस लड़के ने नहीं पूछा था, मेरे एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा था कि क्या मुझे भी किसी गुरु को फॉलो करना पड़ेगा, और आप मेरा इसमें जवाब जानते ही हैं। दुनिया में होते हैं टीचर्स, गुरुज नहीं होते। और अगर आप अपने गुरु के दर्शन करते हैं आँख बंद करके, तो आप हेलुसिनेट कर रहे हैं, आप एक स्वप्न देख रहे हैं और उसमें सपने की दुनिया में आप एक आकृति बनाते हैं और उसको देखते हैं, उसको पूछते हैं। जब रियल गुरु आता है तो आपके अंदर आता है और उसका कोई रूप नहीं होता। वो जिस रूप को आप पसंद करते हैं वो रूप देख लेता है। इसलिए ये बात तो भूल जाइए कि फिजिकल वर्ल्ड में आपको किसी को गुरु बनाना पड़ेगा, ये एब्सोल्युटली बोगस बात है। अब दूसरी बात है, गुरु कैसा होगा? जिस गुरु से मैं सीख रहा हूँ क्या मैं उसको कंटिन्यू करूँ? जैसे किताबें खरीदते हैं आप, जैसे आप एक होटल में जाते हैं, आप एक स्कूल में या कॉलेज में जाते हैं, ऐसे ही आप एक बंदे से कुछ सीख रहे हैं। वो आपका ईश्वर नहीं है, वो सर्वव्यापी सर्वज्ञाता नहीं है। जब तक कोई आदमी फिजिकल फॉर्म में है वो अपने ऊपर काम कर रहा है। वो आपको इस यात्रा में कुछ चीज़ें एक्सप्लेन कर सकता है, लेकिन वो आपका गुरु नहीं हो सकता। आपका गुरु केवल आपके अंदर आएगा जब आप क्रिटिकल सर्टेन स्टेज क्रॉस कर जाएंगे। क्रिटिकल सर्टेन स्टेज क्या है, कैसे क्रॉस करते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने ज़ेनो का बेसिक एडवांस कोर्स में काफ़ी डिटेल में बात किया है। इसलिए गुरु बिल्कुल मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको बहुत काम करना पड़ेगा और वो गुरु आपको आपके अंदर मिलेगा, ना कि बाहर। चौथा एक बहुत ही कॉमन ब्लेम दिया जाता है अगर आप स्पिरिचुअल रास्ते पे हैं या meditation कर रहे हैं, ये मुझे मिला था बहुत सालों तक। जब मैं एमबीबीएस कर रहा था उस समय एक फ्रेंड था मेरा, वो अक्सर कहा करता था कि ध्यान तो वो लोग करते हैं जो ज़िंदगी से भागते हैं, जो डरते हैं अपने एग्ज़ाम्स के टेंशन से, करियर के पाथ से, इन सब चीज़ों से जो डरते हैं वो लोग ध्यान के रास्ते पे, भक्ति के रास्ते पे, स्पिरिचुअल रास्ते पे जाते हैं। उस समय तो मैं उसको जवाब नहीं दे पाता था। वो पढ़ने में बहुत तेज़ था, अभी भी है, तो बहुत बड़ा सर्जन बन चुका है। लेकिन अब मैं उससे कहना चाहूँगा, अगर वो ये वीडियो देख रहा है तो भी, और अगर आप देख रहे हैं और आपको ऐसे कोई ब्लेम करता है कि तुम तो ध्यान इसलिए करना चाहते हो क्योंकि तुम भाग रहे हो, तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, बिल्कुल भाग रहे हैं हम लोग। हम लोग भाग रहे हैं दुखों से, तकलीफ़ों से, लेकिन एक फ़र्क है एक नॉर्मल भागने में और हमारे भागने में। हम चाहते हैं परमानेंट सोल्यूशन, हम नहीं चाहते लाइफ में कोई मिजरी, हमेशा हमेशा के लिए। एक नॉर्मल आदमी भागता है, ऐसे बहुत से लोग करते हैं, वो टेलीविज़न के ज़रिए, शराब के ज़रिए, लव के ज़रिए और इस तरह की ढेर सारी एक्टिविटीज़ के ज़रिए वो अपने आप को टेम्परेरीली भगाते हैं। लेकिन एक आदमी जो सचमुच के स्पिरिचुअल रास्ते पे चल रहा है, वो परमानेंट सोल्यूशन चाहता है सभी मिजरीज़ का, तो बिल्कुल भाग रहा है, लेकिन वो खुद नहीं भाग रहा है, वो इन चीज़ों को भगा रहा है, सफरिंग्स को भगा रहा है। और ध्यान कोई एस्केपिज्म नहीं है, ध्यान एक permanent solution to all the miseries of life है। नेक्स्ट उसका सवाल था, एक भाई साहब ने पूछा था कि क्या हमको पद्मासन में बैठना पड़ेगा, लोटस पोजीशन में बैठना पड़ेगा ध्यान करने के लिए? हम्म, देखिए, यम नियम आसन प्राणायाम, थर्ड स्टेज है आसन। आप देखेंगे जिन्हों का एडवांस में हमारे साथ चलेंगे तो देखेंगे कि ये सारे के सारे स्टेप्स माइंड के स्टेप्स हैं। यम भी माइंड के स्टेप्स हैं, नियम भी मन के अंदर की चीज़ें हैं और आसन भी मन के अंदर की चीज़ है। अगर आप फिजिकली योगा करते हैं तो बहुत से ऐसे आसन हैं जो आपको फिजिकली फिट करते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे आसन हैं जिसमें आप कंफर्टेबली दो मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट तक बैठ सकते हैं। लेकिन ये कंपलसरी नहीं है। अगर आप आराम से सोफे पे बैठकर या बिस्तर के ऊपर बैठ कर के अपने आप को कॉन्सेंट्रेट करा सकते हैं, वो भी ठीक है। मैं फ़िलहाल एक कुर्सी पे बैठा हूँ और मैंने आलती पालती मार रखी है, किसी पद्मासन पे नहीं बैठा हूँ। लेकिन कभी-कभी मैं थ्री स्टेप करता हूँ, कभी-कभी मैं तकिया लगा करके बिस्तर पे बैठ जाता हूँ। सबसे इम्पॉर्टेंट आसन मेरे लिए है वॉकिंग आसन, जिसमें मैं वॉक करता हूँ स्लो नेचर के पास। कृष्णमूर्ति जाते थे, किसी बेंच पे बैठ जाते थे, खूब वॉक करते थे। तो किस आसन में बैठें जिसमें आपका माइंड काम हो सके, अवेयर हो सके, न खुद को न दूसरों को डिस्टर्ब करे, क्योंकि हमारी बॉडी के पॉस्चर से हमारा माइंड ऑल्टर होता है। कोई भी आसन कंपलसरी नहीं है और किसी भी आसन को जब आप लगाते हैं तो ज़बरदस्ती मत करिए अपने साथ। ज़बरदस्ती करने से केवल मन में और अहंकार डेवलप होगा, एक सेंस ऑफ पावर फील होगी और वो आपको सफरिंग कम करने के बजाय बढ़ाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन मुझसे अक्सर पूछा जाता है ध्यान के बारे में कि कितने घंटे देने पड़ेंगे। मुझे लगता है ये कंफ्यूज्ड क्वेश्चन है जिसके बारे में कृष्ण ने कहा है कि कर्म के फल के ऊपर तुम्हारा अधिकार नहीं है। आप इसके बारे में नहीं सोच पा रहे हैं। आप जब दो घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे बैठने की सोच रहे हैं तो आप रिजल्ट क्या चाहते हैं? आप एक मिनट बैठिए, एक मिनट गिनकर अपनी सांस के साथ, अपनी ब्रेथ के साथ, और वो एक मिनट बाद में सवा मिनट, डेढ़ मिनट। आप एक काम करिए, एक जर्नल बनाइए, नोटबुक, उसमें लिखना शुरू करिए, या आपके पास एक कलर नोट नाम का ऐप हो, उसको डाउनलोड कर लीजिए। Start writing your mind out. जो घंटों घंटों की बात कर रहे हैं जिसमें रमन महर्षि बैठते थे, वो सेक्शन टू बी और थ्री की स्टेज है। वो एक गिफ्ट की तरह आती है।
दुनिया की सबसे बड़ी गिफ्ट है। गिफ्ट आप छीन नहीं सकते, मांग नहीं सकते। जब एक एक माइंड एक लेवल ऑफ मैच्योरिटी में पहुँच जाता है, जब वो रेडी हो जाता है, तब लाइफ उसको देती है वो स्टेट। जैसे बहुत ऊँचे पहाड़ के ऊपर बर्फ़ होते हैं, ठंडक होती है, ऐसे ही एक आदमी जब बहुत हाई लेवल के कॉन्शियसनेस पे जाता है। अभी हम लोग एक सीरीज़ बना रहे हैं लेवल्स ऑफ कॉन्शियसनेस, बहुत जल्दी हमारे ऐप पे आने वाला है। जब आप वहाँ पहुँचते हैं then it is a gift for you, और उस समय फिर आपको ये घंटों की गिनती नहीं होती। ये समझिए इस बात को। अगर आप अपने मन के अंदर में गिन रहे हैं कि मैं कितना देर से बैठा हूँ, कब तक बैठूंगा, कितने साल तक इस इस तरह से बैठना पड़ेगा, अगर ये सब आप सोच रहे हैं तो आप ध्यान नहीं कर रहे हैं, आप अपने आप को टॉर्चर कर रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं ध्यान में आन कुछ नहीं होता, बस मेंटल रिलैक्सेशन होता है। जी हाँ, अगर आप बिना सोचे समझे करते हैं तो रिलैक्सेशन है, लेकिन उस कंडीशन में तो हर चीज़ रिलैक्सेशन है। शॉपिंग रिलैक्सेशन है जो बिना सोचे समझे हम करते हैं, ट्रैवलिंग रिलैक्सेशन है, बैठ के गाड़ी में और घूम रहे हैं, गाना सुनना, गाना गाना, किताबें पढ़ना। लेकिन जब आप पूरी लाइफ को समझना चाहते हैं और उसके लिए इसको एक टूल की तरह यूज़ करते हैं, तब ये रिलैक्सेशन से कुछ ज़्यादा हो जाता है। लास्ट में मैं आपसे फिर से मैं एक बात और क्लियर करना चाहता हूँ कि जब आपके मन में कोई विचार चलता है, वो विचार कुछ बता रहा है आपको। आजकल हम लोग एक सीरीज़ बना रहे हैं WBX में कि किस तरह से हमको लाइफ में ना बहुत बार ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं जो हमारी आँख के सामने होती हैं, फिर भी हम उनको देख नहीं पाते। बहुत बार पेरेंट्स या हमसे जो बड़े हैं वो हमको दिखाने की कोशिश करते हैं, देखो तुम एक अच्छे कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हो, या तुमको नौकरी मिल सकती है, एग्ज़ाम की तैयारी कर लो, या ये बिज़नेस में तुम जा सकते हो। बहुत से ऐसे एडवांटेजेस होते हैं जो हमको ही मिल रहे हैं और किसी को नहीं मिले, लेकिन हमको देख नहीं पाते। अगर कोई हमारी बुराई कर रहा है या कोई हमको धमकी दे रहा है तो उसमें कुछ तो उस आदमी का गुस्सा है, या लाइफ में कुछ ऐसी चीज़ हो रही है जो हमारे मन के हिसाब से नहीं है, तो कुछ तो फैक्ट है और कुछ उस आदमी का इमोशन है या आपका इमोशन है। तो जब आप आराम से बैठते हैं और उस पूरी घटना को एक कॉपी में लिखते हैं डिटेल में, उस राइटिंग प्रोसेस में आप अपने मन के अंदर में, मतलब जो हाथ पे ग्लास रखा है उसको नीचे रख रहे हैं, एक विचार को अपने मन से हटाकर कहीं और रखिए, जर्नल बनाइए डेट वाइज, और जो सबसे पेनफुल थॉट है, जो आपका मन का इरिटेटिंग थॉट बन गया है, उसको जितना डिटेल हो सके डिटेल में लिखिए, और ऐसे लिखिए एज if वो एक स्टोरी है, एक राइटर की तरह लिखिए। इसके लिए आपको और अच्छे राइटर्स को पढ़ना पड़ेगा, रस्किन बॉन्ड को, कृष्णमूर्ति को, ऐसे अच्छे अच्छे राइटर्स को पढ़ना पड़ेगा।
क्योंकि हमारे पास अभी लिखने की स्किल नहीं डेवलप्ड है। हम तो केवल दिमाग में विचारों को चलने देते हैं। जैसे मिक्सी में कोई चीज़ हम ब्लेंड कर रहे हैं, ऐसे ही विचारों को मन में चलने देते हैं और एक विचार दूसरे विचार के साथ ज़बरदस्ती मिक्सड हो जाता है। और ये सारे विचार इमोशंस क्रिएट करते हैं, हैबिट्स क्रिएट करते हैं, डर क्रिएट करते हैं, बदले क्रिएट करते हैं, हम बदला लेना चाहते हैं, जेलेसी बन जाता है। लेकिन ये तब होता है जब आप एक विचार को मन में छोड़ देते हैं। उसको वहाँ से लीजिए और अवेयरनेस की लाइट से उसको एक रूप दीजिए, उसको कॉपी में उतारिए और फिर उसमें से आपको मिलेगा इंसाइट, अंडरस्टैंडिंग। कृष्ण की गीता विचार नहीं थी, वो दुनिया को देख करके एक गहरी समझ थी। और फिर वहीं से आप और आगे बढ़ेंगे, आप आपकी कॉन्शियसनेस की लेवल और ऊंची होती जाएगी। spirituality पूरी ज़िंदगी का विज्ञान है, ये हमारी लाइफ का पर्पस है। जब तक हम सांस ले रहे हैं, जब तक हम इस बॉडी में फंसे हैं, जब तक हमारी बॉडी एक एक दिन बूढ़ी होती जा रही है और हम मृत्यु के पास आते जा रहे हैं, तब तक हम स्पिरिचुअल साइंस के स्टूडेंट हैं। इस विज्ञान के ज़रिए आप डेथ को मरने से पहले एक्सपीरियंस कर लेते हैं कॉन्शियसली, और फिर आपकी डेथ कभी नहीं होती है। एक बहुत गूढ़ विज्ञान है ये। इसमें जाने से पहले थोड़ा सोचिए, कहीं ऐसा ना हो जाए कि आप एक बहुत बेशकीमती हीरे को पत्थर की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं और उसको एक बार यूज़ करके फिर फेंक दिया। ऐसा ना हो जाए। आपकी ज़िंदगी बहुत कीमती है, इसके बारे में सोचिएगा। और अगर आपको लगता है कि हाँ, मैं बहुत सीरियसली इसको परस्यू करना चाहता हूँ, तो हमारे पास ढेर सारे कोर्सेज हैं spirituality के लिए, जिनका बेसिक एडवांस कोर्स। अगर आप बिजनेस की दुनिया में घुसना चाहते हैं, पैसा क्या होता है, स्टार्टअप क्या होता है, स्टार्टअप बड़े कैसे होते हैं, अगर आपके पास पाँच लोगों की कंपनी है, उससे पचास लोगों की कंपनी बनानी है, पचास की है और पाँच सौ की बनानी है, तो उसमें कौन कौन से की ट्रांजिशंस होते हैं, स्ट्रैटेजी क्या होता है, इस तरह के ढेरों ऐसे सवाल हैं जो आपको एमबीए में भी नहीं सिखाया जाता। थियरी बता देते हैं, प्रैक्टिस कोई नहीं बताता, वो आपको WBX में सीखने को मिलेगा। और एक विज्ञान आ रहा है नया, पिछले दस साल से ढेर सारी किताबें आ रही हैं, लेकिन अभी भी कॉमन मैन उसको नहीं जानता। स्कूल्स में, कॉलेजेस में बच्चों को अभी नहीं पढ़ाया जाता। The science of decision making, वो हम BDM में कवर करते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं हमारे साथ तो ये नंबर है, इस पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। एक हमने WhatsApp पर भी चैनल बनाया है इसी नंबर से, nine six five double one six double zero five six पे। उस पर हमारे वीडियोज़ आते हैं, वो डालते हैं, प्लस कोई इन्फॉर्मेशन, कोई रिट्रीट हो रहा है तो उसके बारे में वो इन्फॉर्मेशन उसमें पड़ता है, आप उसको फॉलो कर लें। Instagram पे मेरा आईडी है आशीष डॉट जेन, ठीक है। नमस्कार।